अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। इस वीडियो में cytoplasm and protoplasm के बारे में देखेंगे और इनके बीच में क्या डिफरेंस होता है ये भी देखेंगे। ये सेल चैप्टर का part 7 है। अगर आपने इसके पहले वाले वीडियोस नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दी गई है, आप ज़रूर से उन वीडियोस को भी देख लें, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। तो इस वीडियो में हम देखेंगे Cytoplasm और protoplasm क्या होता है, इनके बीच में क्या डिफरेंस होता है, क्या इसे इंटरचेंजेबली यूज़ कर सकते हैं और इसकी कंपोजिशन क्या है, इसमें कौन-कौन से सेल ऑर्गेनल्स एम्बेडेड होते हैं, इसके फंक्शंस क्या हैं, ठीक है, और कुछ ज़रूरी चीज़ें जो आपको पता होना ज़रूरी है, ठीक है। <clears throat> सबसे पहली चीज़, ये हमारा सेल है, एक सिंपल सा स्ट्रक्चर है, ये सेल है, ठीक है। इसको बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं बनाया है, ये सिंपल सा आप स्ट्रक्चर देख लें, ये हमारा सेल है। अ, बहुत ज़्यादा डिटेल में से नहीं बनाया है, ये सिंपल सा हमारा सेल है। अब ये जो सेल है, सेल के अंदर यहाँ पर इस एरिया में जो प्रेजेंट होता है jelly like viscous semi fluid substance, जो कि सेल सैप भी कह सकते हैं उसे, वो एक्चुअली होता है Cytoplasm, ठीक है। ये हमारा nucleus है प्रेजेंट। और जब हम Cytoplasm और nucleus की कंबाइनली बात करेंगे, mean cytoplasm along with nucleus, जब हम इन दोनों को साथ में बोलना चाहेंगे तब हम protoplasm वर्ड का यूज़ करेंगे, ठीक है। ये होता है protoplasm. जब हम Cytoplasm और nucleus इन दोनों को कंबाइनली कहना चाहेंगे तब हम इस टर्म protoplasm का यूज, और जो protoplasm है वो nucleus इंक्लूड करता है, protoplasm इंक्लूड्स nucleus, लेकिन जो Cytoplasm है वो इंक्लूड नहीं करता है nucleus को, ठीक है। Cytoplasm की जब भी बात करेंगे तो सिर्फ सेल सैप की बात हो रही होगी, उसमें nucleus इंक्लूड नहीं होगा। लेकिन जब हम nucleus इंक्लूड करके बोलेंगे तब हम protoplasm टर्म का यूज़ करेंगे। क्लियर हो गया। नेक्स्ट, अब ये जो nucleus है, nucleus के अंदर भी कुछ सैप प्रेजेंट होता है, वो एक्चुअली होता है न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है। nucleus के अंदर जो सैप प्रेजेंट होता है वो होता है न्यूक्लियोप्लाज्म। Cytoplasm क्या होता है? सेल के अंदर जो सेल सैप प्रेजेंट है, जो जेली लाइक होता है, जो विस्कस होता है, जो सेमी फ्लूइड सब्सटेंस होता है, वो होता है Cytoplasm. अब जब हम nucleus को और Cytoplasm को कंबाइनली बोलेंगे तब हम protoplasm टर्म का यूज़ करेंगे। Clear. Next, cytoplasm contains, cytoplasm में क्या-क्या प्रेजेंट होता है, इसकी क्या कंपोजिशन होती है, इसमें क्या-क्या चीज़ें प्रेजेंट होती हैं, ये भी पता होना ज़रूरी है। इसमें होता है 90% वाटर, Cytoplasm में 90% वाटर प्रेजेंट होता है। इसमें 7% प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं, इसमें 2% कार्बोहाइड्रेट्स एंड लिपिड्स प्रेजेंट होते हैं, इसमें 1% organic material, minerals and vitamins present होते हैं। क्लियर हो गया। अब ये जो ऑर्गेनिक मटेरियल है ये नेचुरल मटेरियल होता है जिसमें ग्रीन मैन्योर और लीव्स आ जाती हैं। अब सेल के अंदर लीव्स और ग्रीन मैन्योर तो प्रेजेंट नहीं होगा ऑब्वियसली। अब ये जो नेचुरल मटेरियल है वो सेल की ज़रूरत के मुताबिक उसके अंदर जो नेचुरल मटेरियल ज़रूरी है वो प्रेजेंट होता है, लाइक मिनरल्स, मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं। मिनरल्स क्या होते हैं? ये एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होते हैं जिसकी ज़रूरत हमारी बॉडी को होती है ग्रोथ में, ठीक है।
रिपेयर में ज़रूरी होते हैं, ये ग्रोथ में ज़रूरी होते हैं। और ये क्या क्या होते हैं? कैल्शियम हो सकते हैं, पोटेशियम हो सकते हैं, सोडियम हो, फॉस्फोरस हो सकते हैं, मैग्नीशियम हो सकते हैं, सल्फर हो सकते हैं, ठीक है। Calcium C A, potassium K, sodium N A, phosphorus P, magnesium M G, magnesium M G, sulphur S, ये इसके सिंबल्स होते हैं। क्लियर हो गया। अब इसमें विटामिन्स भी प्रेजेंट होते हैं जो कि ऑब्वियसली बहुत स्मॉल अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं। विटामिन हो सकते हैं A D E K B B six B twelve etcetera. ये विटामिन इसके अंदर <clears throat> ये विटामिन इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। अब ये जो डिफरेंस है Cytoplasm और protoplasm के बीच में, ये ऑलमोस्ट मिनिमल है, ना के बराबर इसमें डिफरेंस होता है। हम इसे इंटरचेंजेबली भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको डिफरेंस पता होना ज़रूरी था और आपको पता हो गया। क्लियर। नेक्स्ट, अब ये जो Cytoplasm है इसको हम किस तरह से कह सकते हैं अगर हमें वन लाइन में इसको एक्सप्लेन करना हो। ये जो Cytoplasm है ये जेली लाइक होता है, विस्कस होता है और सेमी फ्लूइड सब्सटेंस होता है। इसकी कंसिस्टेंसी बेसिकली जेली लाइक होती है, विस्कस सेमी फ्लूइड सब्सटेंस। अब ये जो विस्कस है, <clears throat> विस्कस का मतलब होता है स्टिक, मतलब ये थोड़ा सा स्टिकी टाइप का होता है, थिक होता है, मींस सॉलिड और लिक्विड के बीच की कंसिस्टेंसी होती है इसकी, सेमी फ्लूइड कंसिस्टेंसी होती है, मींस सॉलिड और लिक्विड, ठीक है, इसके बीच की कंसिस्टेंसी होती है। अब जो हनी होता है, हनी यानी शहद, इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो भी सॉलिड और लिक्विड के बीच की होती है, मीन्स इसमें जो विस्कोसिटी है वो हायर विस्कोसिटी प्रेजेंट है। अब जो वाटर है वो तो स्टिकी नहीं होता है, थिक भी नहीं होता है, वो तो फ्लूइड होता है, इसलिए उसकी जो विस्कोसिटी है वो लोअर विस्कोसिटी होती है। क्लियर हो गया। हनी की हायर विस्कोसिटी होती है और वाटर की लोअर विस्कोसिटी होती है। नेक्स्ट, अभी जो Cytoplasm है इसके अंदर बहुत सारी सेल ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होती हैं, जैसे कि हमारे अंदर ब्लड प्रेजेंट होता है, वैसे ही सेल के अंदर Cytoplasm प्रेजेंट होता है। Cytoplasm के सेल के और Cytoplasm में सेल के ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं। अब सेल के ऑर्गन्स कौन होते हैं? सेल के ऑर्गन्स होते हैं सेल ऑर्गेनल्स, ठीक है। अब ये जो सेल ऑर्गेनल्स हैं ये बहुत सारे होते हैं, <clears throat> एक दो नहीं होते हैं, कई सारे होते हैं। अब जो प्लांट सेल है और एनिमल सेल है ये दोनों अलग अलग होते हैं। ऑब्वियसली प्लांट सेल अलग है और एनिमल सेल अलग है, ठीक है। अब जो प्लांट सेल में सेल ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं और एनिमल सेल में सेल ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं वो कॉमन भी होते हैं, और कुछ सेल ऑर्गेनल्स ऐसे भी होते हैं जो सिर्फ प्लांट सेल में होते हैं और कुछ सेल ऑर्गेनल्स ऐसे होते हैं जो सिर्फ एनिमल सेल में होते हैं। क्लियर। अब सेल ऑर्गेनल्स कौन कौन से होते हैं? सेल ऑर्गेनल्स होते हैं endoplasmic reticulum, ribosomes, mitochondria, lysosomes, centrioles, nucleus, Golgi apparatus, plastid etcetera. बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स होते हैं, इसकी सीरीज हम आगे देखेंगे। सेल ऑर्गेनल्स काफ़ी सारे होते हैं, इसकी डिटेल हम आगे वाले वीडियोस में देखेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए। क्लियर हो गया। नेक्स्ट, अब ये जो सेल ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं इनकी शेप्स जो हैं वो डिफरेंट होते हैं। शेप अलग होने की वजह से इनके फंक्शंस भी अलग होते हैं।
अब ये जो सेल ऑर्गेनल्स हैं इनके शेप अलग अलग होते हैं। अब इनके जब शेप अलग अलग होते हैं तो इनके फंक्शंस भी अलग अलग ही होंगे। क्लियर हो गया। नेक्स्ट, अब ये जो सेल ऑर्गेनल्स हैं ये टाइप्स में डिवाइडेड हैं on on the basis of double membrane bound organelles. कुछ ऑर्गेनल्स होती हैं जो डबल मेम्ब्रेन बाउंड होती हैं, कुछ ऑर्गेनल्स होती हैं जो सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड होती हैं और कुछ मेम्ब्रेन्स होती हैं जो नॉन मेम्ब्रेनस होती हैं, लाइक राइबोसोम्स। ठीक है, double membrane bound, single membrane bound और नॉन मेम्ब्रेनस ऑर्गेनल्स के बारे में भी देखेंगे सेल ऑर्गेनल्स वाले वीडियो में, तो मेक श्योर आपने सब्सक्राइब कर लिया होना चाहिए। अब हम यहाँ फंक्शंस देखेंगे Cytoplasm के क्या फंक्शंस होते हैं। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए Cytoplasm के फंक्शन बताइए, तब भी आप यही फंक्शंस लिखें। अगर protoplasm के फंक्शंस आ रहे हैं तो भी आप यही फंक्शंस लिखें, ठीक है, कि दोनों में काम आएंगे। Cytoplasm में क्या होता है, ये लिविंग पार्ट होता है सेल का। Cytoplasm सेल का लिविंग पार्ट होता है। जैसे हमारी बॉडी में जो ब्लड है वो लिविंग पार्ट है ऑब्वियसली, वैसे ही Cytoplasm सेल का लिविंग पार्ट होता है और इसके अंदर सारे लाइफ फंक्शंस होते हैं। इसके अंदर सारे लाइफ फंक्शंस होते हैं, सारी लाइफ एक्टिविटीज़ करता है ये, बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये। <clears throat> All metabolic activities occur in it. सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ जो है वो इसके अंदर होती हैं। मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ से आप समझ सकते हैं कि केमिकल रिएक्शंस, केमिकल रिएक्शंस जो हमारे फूड को एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं वही होते हैं केमिकल रिएक्शंस। और ये जो सारे केमिकल रिएक्शंस हैं इन्हें हम मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ के अंदर रखते हैं। अभी जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ हैं ये Cytoplasm में ही होती हैं। क्लियर हो गया। अभी जो केमिकल रिएक्शंस हैं इसमें कुछ केमिकल रिएक्शंस होते हैं जो बनाने का काम करते हैं और कुछ केमिकल रिएक्शंस होते हैं जो तोड़ने का काम करते हैं। और जो बनाने का काम करते हैं, बड़े-बड़े मॉलिक्यूल्स बनाते हैं, वो होते हैं एनाबॉलिक रिएक्शन। और जो बड़े-बड़े मॉलिक्यूल्स को तोड़ देते हैं, ब्रेक डाउन कर देते हैं, वो होते हैं कैटाबॉलिक रिएक्शंस। ठीक है, इसकी डिटेल पता होना आपको अभी ज़रूरी नहीं है। अभी आपको सिर्फ इतना ज़रूरी है कि आपको मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ पता हो कि इसमें केमिकल रिएक्शंस होते हैं। क्लियर हो गया। Next, different cell organelles embedded in it. Cytoplasm के अंदर बहुत सारे अलग अलग तरीके के सेल ऑर्गेनल्स एम्बेडेड होते हैं। सेल सेल ऑर्गेनल्स तो मैंने आपको बता ही दिए हैं। Next, helps in cell respiration. अभी जो Cytoplasm है ये सेल की बहुत ज़्यादा हेल्प करता है उसके रिस्पायरेशन में। अगर हमारी बॉडी में ब्लड नहीं होगा तो हम कैसे सांस लेंगे, ब्लड ज़रूरी है। उसी तरह से सेल के अंदर Cytoplasm ज़रूरी है उसके लिए सांस लेने के लिए। क्लियर हो गया। रिस्पायरेशन के लिए उसी तरह से Cytoplasm सेल में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने एक इंस्टाग्राम पेज भी क्रिएट किया है। अगर आपको साइंटिफिक फैक्ट्स और मोटिवेशनल कोट्स पढ़ना और जानना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, अगर आप चाहते हैं कि आपको पता हो कि आपके एनवायरनमेंट में आसपास क्या हो रहा है और उसमें क्या science है, तो आप मेरे इस पेज को फॉलो कर सकते हैं। ये अभी नया नया बना है और फॉलोअर्स बढ़ा सकते हैं। ये मेरा फेसबुक पेज है, आप मुझे यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं और aimsofeducation को सपोर्ट कर सकते हैं। इसके बाद वाले वीडियो में हम सेल ऑर्गेनल्स के बारे में देखेंगे। सपोर्ट करिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिएगा। Thank you so much.